Welcome to next exam. आज है 4 नवंबर 2022 और 4 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में यूजीसी ने कब भारतीय भाषा दिवस मनाने का निर्देश दिया है? तो यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसने हर साल 11 दिसंबर को भारतीय भाषा दिवस मनाने का निर्देश अपने सभी संस्थानों को दिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। भाषा सद्भाव और भारतीय भाषाओं को सीखने के लिए अनुकूल माहौल विकसित करने के लिए इस दिवस को अब हर साल 11 दिसंबर को मनाया जाएगा। अच्छा, यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? एम जगदीश कुमार। कौन है? एम जगदीश कुमार। अच्छा, अभी नवंबर में इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ध्यान रखना। ये 11 दिसंबर को यूजीसी ने भारतीय भाषा दिवस मनाने का निर्देश दिया है। ये दिसंबर है, यहाँ मैं नवंबर के इंपॉर्टेंट डे की बात कर रहा हूँ। अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस और 7 भारतीय राज्यों का और 2 केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया था। ये 7 भारतीय राज्य कौन से हैं? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। 2 केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? लक्षद्वीप और पुडुचेरी। अच्छा, अभी 2 नवंबर को international day to end impunity for crimes against journalist मनाया गया। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी करेगा? तो अभी केरल ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, माइंड में क्लिक जरूर किया होगा कि ये ट्रैक एशिया कप क्या है। तो ये एक साइकिलिंग टूर्नामेंट है। ये 25 नवंबर को शुरू होगा और 28 नवंबर तक चलेगा। इसमें 25 देशों के 200 से ज़्यादा साइकिल चालक पार्टिसिपेट करेंगे और ये पहली बार है जब ये दिल्ली के बाहर हो रहा है। इस बार इसकी मेजबानी केरल करेगा। अब केरल तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। अभी आरिफ मोहम्मद खान ने ही केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। अभी एक नवंबर को केरल का स्थापना दिवस केरल पिरवी दिवस के रूप में मनाया गया। केरल ने मुख्यमंत्री ने बच्चों के खिलाफ साइबर अपराधों को रोकने के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। केरल सरकार ने महिलाओं के अनुकूल पर्यटन परियोजना शुरू की है। केरल की पुल्लमपारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बनी है। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी सोलह नेशनल पार्क है, मत्तेकेट्टम सोलह नेशनल पार्क है, पंबड़म सोलह नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। शांत घाटी केरल में है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य भी केरल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पैरा मिलिट्री फोर्स में पहली बार दो महिला अधिकारियों को आईजी रैंक पर पदोन्नत किया गया? तो अभी सीआरपीएफ में दो महिला अधिकारियों को आईजी रैंक पर प्रमोट किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये दो महिला अधिकारी कौन है, इनके नाम याद रखने हैं। एक है सीमा धुंडिया और दूसरी है एनी अब्राहम। इन दोनों को आईजी रैंक पर पहली बार प्रमोट किया गया है। अब सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1939 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन। कौन है? Doctor Sujoy Lal Thaosen. Next question है, हाल ही में कौन सा भारतीय क्रिकेटर दुनिया का number one T twenty international बल्लेबाज बन गया है? तो अभी सूर्य कुमार यादव दुनिया के number one T twenty international बल्लेबाज बन गए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन्होंने पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान को पीछे छोड़ दिया है और अब ये दुनिया के number one T twenty international बल्लेबाज हैं। अच्छा, क्रिकेट की बात है तो अभी टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी विराट कोहली बने। टी ट्वेंटी विश्व कप में डेब्यू करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी अयान खान बने हैं। 2022 महिला एशिया कप टी ट्वेंटी खिताब भारत ने जीता। 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी रोहित शर्मा बने हैं और ट्विटर पर 50 मिलियन फॉलोअर्स वाले पहले क्रिकेटर विराट कोहली बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एला भट्ट का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो एला भट्ट ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थी और अभी 89 ईयर की एज में इनका निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थी एला भट्ट। इनको पहली बार आप देखोगे तो ये उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदीबेन जैसी आपको दिखेंगी, लेकिन ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थी एला भट्ट, ध्यान रखना ये सामाजिक कार्यकर्ता थी। और अभी अहमदाबाद में एक अस्पताल में 89 ईयर की एज में इनका निधन हुआ है। इनको 1977 में रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला था। इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने बच्चों के अनुकूल पुलिस थानों की घोषणा की है? तो अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने उड़ीसा में बच्चों के अनुकूल पुलिस स्टेशन की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बच्चों के अनुकूल पुलिस स्टेशन उड़ीसा के लगभग हर जिले में डेवलप किए जाएंगे। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है वेलर द्वीप और वेलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। अभी आपदाओं से निपटने के लिए उड़ीसा आपदा प्रबंधन योद्धा तैयार करेगा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल सफल लॉन्च किया है। उड़ीसा सरकार ने संविदा भर्ती को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया और उड़ीसा में हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाई गई है। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलबन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक भी उड़ीसा में है। ये सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। अच्छा, उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? न्यूलिया शाही और पेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आप उड़ीसा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने global investors meet invest Karnataka 2022 का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन्वेस्ट कर्नाटक 2022 का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। कर्नाटक के बेंगलोर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने global investors meet invest Karnataka 2022 का उद्घाटन किया। ये 2 तारीख से लेकर 4 नवंबर तक हुई है। ध्यान रखना, बेंगलुरु में इसका उद्घाटन किया था।
अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी बेंगलुरु की नम्मा मेट्रो रेल ने व्हाट्सएप पर क्यूआर टिकट सेवा शुरू की है। एक नवंबर को कर्नाटक का स्थापना दिवस राज्योत्सव दिवस के रूप में मनाया गया। पुनीत राजकुमार को अभी कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। इनको ये पुरस्कार मरणोपरांत मिल रहा है। अच्छा, कर्नाटक सरकार ने विधानसभा में कन्नड़ भाषा व्यापक विकास विधेयक 2022 पेश किया। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क है, अंसी नेशनल पार्क है, नगरहोल नेशनल पार्क है, बनरकट्टा नेशनल पार्क है और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क है। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। कर्नाटक के दो डांस आपको याद रखने हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। इतना आप कर्नाटक के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया? तो अभी मेघालय के चीफ मिनिस्टर ने मेघालय के पश्चिमी गारो हिल्स जिले में नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मेघालय, तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर का अभी additional charge brigadier B D Mishra को दिया गया। अच्छा, मेघालय में स्थित मोमलुक गुफा को पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता मिली है। मेघा कयाक महोत्सव 2022 मेघालय में शुरू हुआ। मेघालय ने पहली बार मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की। डीपी बहलोंग मेघालय के नए मुख्य सचिव बने हैं। बांस में रहने वाले चमगादड़ की एक नई प्रजाति मेघालय में मिली है और यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में मेघालय का लिविंग रूट ब्रिज शामिल हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर कैसे चुना गया? तो अभी परमा क्राइसिस को कॉलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब परमा क्राइसिस, इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब है अस्थिरता और असुरक्षा की विस्तारित अवधि। तो कॉलिंस डिक्शनरी ने इसे 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैसे भारतीय सेना के दक्षिणी कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी लेफ्टिनेंट जनरल अजय सिंह को भारतीय सेना की दक्षिणी कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
आप इमेज में देखिए, ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल अजय सिंह और इन्हीं को भारतीय सेना के दक्षिणी कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, अभी इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष ए के गोयल चुने गए। संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति के अध्यक्ष के रूप में सैफाली जुनेजा को नामित किया गया। भारत सरकार ने अरमाने गिरधर को रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया है और अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में अरुण बंसल को नियुक्त किया गया। ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहला रेस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त किया है? तो अभी टाटा स्टील ने भारत का पहला रेस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सिविल एयर नेविगेशन सेवा संगठन एशिया प्रशांत सम्मेलन की मेजबानी की? तो इसकी मेजबानी की है गोवा ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब गोवा, तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। अभी अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया जाएगा। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य गोवा बना। अच्छा, अभी जल जीवन मिशन के तहत हर घर जल प्राप्त करने वाला एक और राज्य बना है, उसका नाम क्या है? गुजरात। साओ जोआओ फेस्टिवल ये गोवा में मनाया गया। बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप गोवा में हुई है। अच्छा, गोवा में मोलम नेशनल पार्क है, इसे भगवान महावीर नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। गोवा में बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटेगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ये आपको गोवा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने यूक्रेन में डेमिनिंग ट्रेनिंग प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो अभी अमेरिका ने यूक्रेन में डेमिनिंग ट्रेनिंग प्रोजेक्ट शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अमेरिका ने अभी युद्ध की स्थिति में यूक्रेन की मदद के लिए ये डेमिनिंग ट्रेनिंग प्रोजेक्ट शुरू किया है। अब अमेरिका, तो अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने अभी विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। अमेरिका ने अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की है। अभी अमेरिका का हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बना है और अमेरिका में महात्मा गांधी के जीवन पर समर्पित गांधी संग्रहालय खोला गया। इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फिक्की के नए अध्यक्ष कौन चुने गए? तो अभी सुब्रकांत पांडा फिक्की के नए अध्यक्ष चुने गए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं सुब्रकांत पांडा और यही फिक्की के नए अध्यक्ष चुने गए। अब फिक्की यानी कि Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries. FICCI की स्थापना कब हुई? फिक्की की स्थापना हुई थी 1927 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? संजीव मेहता। कौन है? संजीव मेहता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा शहर इंडिया कैम 2022 सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? तो अभी दिल्ली इंडिया कैम 2022 सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। प्रगति मैदान में ये इंडिया कैम 2022 सम्मेलन हो रहा है। अच्छा, इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है vision 2030 chemicals and petrochemicals build India. तो ये थीम भी आपको याद रखनी है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने इस्तीफा दिया है? तो अभी लेबनान के राष्ट्रपति मिशेल आउन ने अपना छह साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद इस्तीफा दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.